स्वागत है आपके अपने चैनल k2 fantasy sports में K F C Big Bash League T twenty Perth Scorchers versus Sydney Thunders, date चार जनवरी 2023, टाइम दोपहर के तीन बज के पैंतालीस मिनट, मैच नंबर उनतीस। मैच वेन्यू की बात करें तो पर्थ स्टेडियम पर्थ ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें, यह बॉलिंग पिच है। इस पिच पर अब तक कुल सात मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने दो मैच जीते हैं और पहले गेंदबाजी करने वाली टीम ने पाँच मैच जीते हैं। इस पिच पर औसत स्कोर 133 है। टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करना सही फैसला होगा। वेदर रिपोर्ट की बात करें, पर्थ में मौसम साफ है। मैच के दिन तापमान 18% आर्द्रता और 13.2 किलोमीटर प्रति घंटा हवा की गति के साथ लगभग 34 डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद है। वही विजिबिलिटी 10 किलोमीटर है। खेल के दौरान वर्षा की कोई संभावना नहीं है। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम की चैनल पर मिलेगा। Toss and playing eleven batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। अगर आपको video अच्छा लगे तो video को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पर्थ स्टेडियम स्कोर रिकॉर्ड की बात करें तो टोटल मैच सात खेला गया है। बैटिंग फर्स्ट वाले दो मैच जीते हैं, बॉलिंग फर्स्ट वाले पाँच मैच जीते हैं। फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर 133 है, सेकेंड इनिंग एवरेज स्कोर 134 है। हाईएस्ट टोटल 208 है छः विकेट के नुकसान पे, लोएस्ट टोटल 112 है 10 विकेट के नुकसान पर। हाईएस्ट चेस्ट हुआ है एक सौ अंठावन तीन विकेट के नुकसान पे, जबकि लोएस्ट डिफेंडेड है 130 आठ विकेट के नुकसान पर। Perth Scorchers cricket team injury की बात करें तो इसका अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। Sydney Thunders cricket team injury की बात करें तो इसका भी अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। Perth Scorchers versus Sydney Thunders dream eleven prediction की बात करें तो पर्थ स्कॉचर्स हाल के मैचों में अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं, वे मैच जीतने के प्रबल दावेदार है। Perth Scorchers versus Sydney Thunders head to head की बात करें तो पर्थ स्कॉचर्स सात मैच जीते हैं, जबकि सिडनी थंडर्स आठ मैच जीते हैं। पर्थ स्कॉचर्स टीम की बात करें तो पहले चार वन और आखिरी में एक लॉस। फैफ डु प्लेसिस उनतीस बॉल पर उनतालीस रन की पारी खेले, पाँच बॉल पर तीन रन की पारी खेले, चार बॉल पर छः रन की पारी खेले, तैंतीस बॉल पर अड़सठ रन की पारी खेले थे और आखिरी में सोलह बॉल पर बत्तीस रन की पारी खेले थे। एडम लीथ की बात करें तो सात बॉल पर दो रन की पारी खेले, तीस बॉल पर पैंतीस रन की पारी खेले, चार बॉल पर चार रन की पारी खेले थे, आठ बॉल पर सात रन की पारी खेले और आखिरी में नौ बॉल पर दस रन की पारी खेले थे। कैमरन बैनक्रॉफ्ट की बात करें तो बत्तीस बॉल पर छियालीस रन की पारी खेले, चार सौ अड़तालीस बॉल पर एक सौ चौंसठ रन की पारी खेले, निन्यानवे बॉल पर चालीस रन की पारी खेले, छप्पन बॉल पर तैंतालीस रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में तीन सौ चौबीस बॉल पर एक सौ पैंतीस रन की पारी खेले थे।
जॉश इंग्लिस की बात करें तो यह विकेट कीपर है जो चौंतीस बॉल पर सैंतालीस रन की पारी खेले, तेईस बॉल पर उन्नीस रन की पारी खेले, बारह बॉल पर उन्नीस रन की पारी खेले, तैंतीस बॉल पर चौहत्तर रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में सैंतीस बॉल पर पैंसठ रन की पारी खेले थे। एस्टन टर्नर की बात करें तो यह टीम का कैप्टन है जो आठ बॉल पर नौ रन की पारी खेले, छब्बीस बॉल पर तिरपन रन की पारी खेले, अड़तीस बॉल पर अड़तालीस रन की पारी खेले, दो बॉल पर एक रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में अट्ठारह बॉल पर बीस रन की पारी खेले थे। आरोन हार्डी की बात करें तो सात बॉल पर नौ रन नॉट आउट की पारी खेले, उन्नीस बॉल पर सत्रह रन की पारी खेले, सत्रह बॉल पर बाईस रन की पारी खेले, फिर सत्रह बॉल पर तीस रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में तेरह बॉल पर बारह रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह विकेट लेस रहे थे, अगला तीन मैच में यह बॉलिंग नहीं किए थे और आखिरी मैच में यह दो विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। निक हॉप्सन की बात करें तो पहला मैच में एक बॉल पर एक रन नॉट आउट की पारी खेले थे, दो बॉल पर एक रन की पारी खेले, चार बॉल पर चार रन की पारी खेले, छब्बीस बॉल पर छियालीस रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में छः बॉल पर तीन रन की पारी खेले थे। झे रिचर्डसन की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले थे, अगला मैच में चार विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे थे, फिर एक विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह तीन विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। एंड्रू टाई की बात करें तो पहला मैच में तीन विकेट निकाले, अगला मैच में दो विकेट निकाले, फिर तीन विकेट निकाले, फिर एक विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह दो विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। जैसन बेहरनडॉर्फ की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले, अगला मैच में दो विकेट निकाले, फिर एक विकेट निकाले, फिर तीन विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। पीटर हटजोगलू की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले थे, अगला दो मैच में यह विकेट लेस रहे थे, फिर दो विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। बेंच प्लेयर की बात करें तो स्टीफन एस्किनाजी है, एस्टन अगर है, कैमरॉन ग्रीन है, कूपर कन्नाली है, मिचेल मार्श है, डेविड पैने है, हामिश मैकेंजी है, लांस मॉरिस है, मैथ्यू कैली है, टाइमल मिल्स है। सिडनी थंडर्स टीम की बात करें तो पहले ट्रिपल वन और आखिरी में double loss. Matthew Gilkes wicket keeper है जो 16 बॉल पर 33 रन की पारी खेले, 35 बॉल पर सैंतीस रन की पारी खेले, 34 बॉल पर छप्पन रन की पारी खेले, 7 बॉल पर 3 रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में 8 बॉल पर 3 रन की पारी खेले थे। अलेक्स हेल्स की बात करें तो 45 बॉल पर 77 रन की पारी खेले, 11 बॉल पर 9 रन की पारी खेले, 36 बॉल पर उनसठ रन की पारी खेले, 50 बॉल पर अड़सठ रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में 12 बॉल पर 16 रन की पारी खेले थे। रिली रोसो की बात करें तो 14 बॉल पर 18 रन की पारी खेले, 35 बॉल पर उनतालीस रन की पारी खेले थे। अगला मैच में बैटिंग का चांस नहीं था, फिर 13 बॉल पर 14 रन की पारी खेले और आखिरी मैच में 38 बॉल पर तिरपन रन की पारी खेले थे। ओलिवर डेविस की बात करें तो 32 बॉल पर पैंसठ रन की पारी खेले थे, दस बॉल पर सोलह रन की पारी खेले, अगला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आया था, फिर तीस बॉल पर बयालीस रन की पारी खेले और आखिरी मैच में अट्ठारह बॉल पर तैंतीस रन की पारी खेले थे। डैनियल सैम्स की बात करें तो दो बॉल पर एक रन की पारी खेले, पंद्रह बॉल पर छत्तीस रन की पारी खेले, अगला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे, अगला मैच में फिर दस बॉल पर आठ रन की पारी खेले और आखिरी मैच में दो बॉल पर एक रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह विकेट लेस रहे थे, अगला दो मैच में यह दो दो विकेट निकाले थे, फिर अगला मैच में यह विकेट लेस रहे और आखिरी मैच में यह तीन विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। अलेक्स रॉस की बात करें तो पाँच बॉल पर चौदह रन की पारी खेले, बारह बॉल पर पच्चीस रन की पारी खेले, फिर अगला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे, फिर छः बॉल पर आठ रन की पारी खेले और आखिरी मैच में तेईस बॉल पर उनतालीस रन की पारी खेले थे। बेन कटिंग की बात करें तो तीन बॉल पर एक रन नॉट आउट की पारी खेले, फिर नौ बॉल पर नौ रन की पारी खेले, तीन बॉल पर दो रन की पारी खेले, एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में सात बॉल पर आठ रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह दो विकेट निकाले थे, अगला दो मैच में यह बॉलिंग नहीं किए थे, फिर अगला मैच में यह विकेट लेस रहे और आखिरी मैच में यह बॉलिंग नहीं किए थे। नाथन मैक एंड्रू की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले, अगला मैच में चार विकेट निकाले, फिर एक विकेट निकाले थे, फिर दो विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह पांच विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। क्रिस ग्रीन की बात करें तो यह टीम का कैप्टन है जो लगातार दो मैच में यह एक एक विकेट निकाले थे, अगला मैच में दो विकेट निकाले और आखिरी दो मैच में यह विकेट लेस रहे थे। ब्रेंडन डोगेट की बात करें तो पहला मैच में चार विकेट निकाले थे, अगला तीन मैच में यह विकेट लेस रहे और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। उस्मान कादिर की बात करें तो लगातार तीन मैच में यह एक एक विकेट निकाले थे, अगला मैच में यह विकेट लेस रहे और आखिरी मैच में यह दो विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। मैच प्लेयर की बात करें ब्लैक निकी टारस है, डेविड वार्नर है, जेसन संघा है, बैक्स्टर हॉल्ट है विकेट कीपर, सैम वाइटमैन है विकेट कीपर, डेविड विले है, फजल हक फुरकी है, गुरिंदर संधू है, तानवीर संघा है, टॉबी ग्रे है। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम की चैनल पर मिलेगा। Toss and playing eleven batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। आई होप आपको video अच्छा लगे तो video को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप तक नए video का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। प्लेयर की बात करें तो विकेट कीपर से जॉस इंग्लिश को रखें और मैथ्यूज गिलकस को रखें। बैट्समैन से फैफ डुप्लेसिस को रखें, एलेक्स हेल्स को रखें, रिली रोसो को रखें और ओलिवर डेविस को रखें। ऑलराउंडर से डैनियल सैम को रखें और आरोन हार्डी को रखें। बॉलिंग से जे रिचर्डसन को रखें, एंड्रू टाई को रखें और जेसन बेहरनडॉर्फ को रखें। कैप्टन की बात करें तो कैप्टन डैनियल सैम है और वाइस कैप्टन जे रिचर्डसन है। टीम प्रीव्यू की बात करें तो कैप्टन डैनियल सैम है और वाइस कैप्टन जे रिचर्डसन है। यह फाइनल टीम नहीं है दोस्तों, फाइनल टीम आफ्टर टॉस के बाद दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। अगर अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया तो जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है।